तो दोस्तों बहुत ही इसका मस्त सिलेक्शन प्रोसीजर रखा गया है। इसमें आपकी कोई भी रिटन परीक्षा नहीं होनी है। दोस्तों इसमें आपको ना ही कोई रनिंग करनी है, ना ही आपको कोई उठक बैठक करनी है, ना ही आपको कोई चिनअप या पुशअप करनी है। फाइनली उनको इस इंटरव्यू से या सिलेक्शन प्रोसेस से बाहर, और कैंडिडेट का कोई भी मेजर ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, मतलब कैंडिडेट का कोई भी बड़ा ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे साल में छुट्टियां कितनी मिलेंगी। जय हिंद दोस्तों, आज की वैकेंसी है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से। इसकी एक सहायक कंपनी है जिसका नाम है AAICLAS। दोस्तों जिसको हम कह सकते हैं airport cargo and logistic allied services limited. दोस्तों यह पूरी तरीके से एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की 100% सब्सिडरी कंपनी है। मतलब अब दोस्तों हम चलते हैं वीडियो में और बात करते हैं वैकेंसी की। तो दोस्तों टोटल कुल पदों की संख्या इसमें 105 है। बात करें कौन से पद के लिए वैकेंसी निकाली गई है, तो दोस्तों इसमें पद का नाम है ट्रॉली रिट्रीवर, जिसको हम लोग हेल्पर या लोडर कहते हैं। इसमें ऑल ओवर इंडिया से सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य के रहने वाले हो बट आप इंडियन नागरिक हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको बता दूं, जो लोग इस वैकेंसी को अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका मोड ऑफ एप्लीकेशन क्या है, इसको आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग इस फॉर्म को सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं, इसको आप ऑफलाइन माध्यम से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं इसमें फीस कितनी है। तो दोस्तों जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को दो सौ पचास रुपए फीस देनी है, वो भी ऑनलाइन माध्यम से। उसके बाद एससी, एसटी और ऑल वुमेन, मतलब किसी भी किसी भी कैटेगरी की वुमेन्स है उनको कोई भी फीस नहीं देनी है। उसके बाद दोस्तों बात करें इसमें ऑनलाइन स्टार्टिंग डेट, मतलब इसके फॉर्म कब से भरे जाएंगे। तो दोस्तों इसके फॉर्म 2 अगस्त, मतलब 2/8/2023 से लेकर 31/8/2023 तक, मतलब 2 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक इसके फॉर्म ऑनलाइन माध्यम से भरे जाएंगे। इसलिए जो कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो वो लोग ऑनलाइन माध्यम से 2 अगस्त से 31 अगस्त तक इस फॉर्म को ऑनलाइन माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है ये हेल्पर और लोडर की जॉब है, इसलिए इसमें ज़्यादा एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है। इसमें केवल 10वीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। मतलब आप ज़्यादा आप पढ़े लिखे नहीं हैं, आप 12वीं क्लास नहीं पास हैं, स्नातक आपने नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं है, आप सिंपल और सोवर हाई स्कूल पास हैं तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इसमें एज का क्राइटेरिया क्या है, जो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनकी एज कितनी होनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें 18 से 27 साल के सभी मेल और फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है गवर्नमेंट कंपनी है तो इसमें सारे रेगुलेशन और रूल गवर्नमेंट के लागू होंगे, इसलिए इसमें दोस्तों आरक्षण के अनुसार 3 साल ओबीसी कैंडिडेट को और 5 साल एससी एसटी को छूट दी जाएगी। और इसमें जो आपकी एज की गणना है दोस्तों वो 1/8/2023, मतलब 1 अगस्त 2023 तक आपकी एज 18 से 27 साल होनी चाहिए। और उसके बाद ओबीसी और एससी कैंडिडेट इसमें 3 और 5 साल अधिक जोड़ लें। उसके बाद बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की, इसका सिलेक्शन कैसे होगा। तो दोस्तों बहुत ही इसका मस्त सिलेक्शन प्रोसीजर रखा गया है। इसमें आपकी कोई भी रिटन परीक्षा नहीं होनी है। इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा सिर्फ और सिर्फ आपके पीईटी और पीएसटी मतलब फिजिकल परीक्षा और आपकी जो फिजिकल मेजरमेंट है उसके अनुसार ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें पीईटी या पीएसटी होगा, उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किए जाएंगे और फाइनली आपका मेडिकल होगा, एक नॉर्मल सा मेडिकल होता है। और जो भी कैंडिडेट इन तीनों फेसेस को क्लियर करेगा वो फाइनली ज्वाइनिंग पा जाएगा। अब मैं दोस्तों आपको बता दूं इसके जो, इसकी जो फिजिकल परीक्षा होगी, इसका जो पीईटी और पीएसटी होगा उसमें आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। दोस्तों इसमें आपको ना ही कोई रनिंग करनी है, ना ही आपको कोई उठक बैठक करनी है, ना ही आपको कोई चिनअप या पुशअप करनी है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है एयरपोर्ट की जॉब है तो इसका फिजिकल भी आपका एयरपोर्ट से रिलेटेड ही होगा। तो दोस्तों इसमें क्या होगा कि आपको 10 नंबर ऑफ ट्रॉली, मतलब इसमें आपको 10 ट्रॉली दे दी जाएंगी। वो बैगेज ट्रॉली भी हो सकती है, वो बैगेज ट्रॉली भी हो सकती है या फिर कार्गो की ट्रॉली भी हो सकती है, जो कि एक 100 मीटर का एरिया आपको दिया जाएगा जहां पे सभी ट्रॉली बिखरी हुई होंगी। तो उनको आपको 5 मिनट में इकट्ठा कर देना है। दोस्तों इतना तो हो गया आपका फिजिकल टेस्ट। उसके बाद इसमें जो आपका हाइट का मेजरमेंट होगा दोस्तों, जो कैंडिडेट है उनकी एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर से कम हाइट नहीं होनी चाहिए। बात करें इसमें वेट की, तो दोस्तों इसमें आपका वेट मिनिमम 55 किलोग्राम होना चाहिए, इससे कम वेट वाले कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई ना करें। इसके साथ ही साथ आपका सीना दोस्तों 81 से 85 सेंटीमीटर तक होना चाहिए। उसके बाद बात करें आई की, आपका जो आई का विजन है वो कितना होना चाहिए, मतलब six by six eye glasses है आपके पास तो ओके है। आपकी हियरिंग मतलब आपकी सुनने की क्षमता नॉर्मल होनी चाहिए, मतलब आप नॉर्मल आवाज सुन सकते हो, ऐसा आपका होना चाहिए। इसके साथ ही साथ आपका फिजिकल फिटनेस, मतलब आपका जो फिजिकल फिटनेस है अच्छी होनी चाहिए, गुड लुकिंग होनी चाहिए, आप देखने में फिट लगने, लगने चाहिए, मतलब आप हट्टे कट्टे मजबूत होने चाहिए। उसके बाद बात करें डिस्क्वालिफिकेशन की, इसमें कौन कौन से कैंडिडेट का डिस्क्वालिफिकेशन कर दिया जाएगा, मतलब फाइनली उनको इस इंटरव्यू से या सिलेक्शन प्रोसेस से बाहर किनको किया जाएगा। तो दोस्तों जिनका वीक शोल्डर, मतलब जिनका कंधा कमजोर होगा, मतलब जो कमजोर में दिखने वाले होंगे। उसके बाद वेस्ट, जिनकी कलाई पतली दुबली होगी, उनको भी इसमें मौका नहीं दिया जाएगा। और कैंडिडेट का कोई भी मेजर ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, मतलब कैंडिडेट का कोई भी बड़ा ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इसमें बात करते हैं वेतन कितना मिलेगा। सबसे अच्छी बात है दोस्तों इसमें वेतन, जैसा कि आप लोगों को पता है लोडर की जॉब है और हाई स्कूल बेस पर ये जॉब है, तो दोस्तों इसका वेतन बहुत ही अच्छा है। इसमें दोस्तों आपका बेसिक जो पेमेंट है वो 10,000 रहेगी, एच आर एस में टोटल 2700, कन्वेंस आपका 1000, मेडिकल अलाउंस 1000, यूनिफॉर्म 1000, स्पेशल पे 5600, टोटल आपकी 21,300 मंथली पेमेंट होगी, मतलब 21,300 रुपए पर मंथ आपको इसमें पेमेंट मिलेगी। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि जो कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे तो उनको एक साल में छुट्टियां कितनी मिलेंगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें जो पीएल हैं, जिनको हम लोग प्रिविलेज लीव बोलते हैं, साल में आपको 18 मिलेंगी। उसके बाद आपको जो एसएल सिक लीव वो 12 मिलेंगी, सीएल आपको 9 मिलेंगी और आरएच टोटल 2 मिलेंगी। तो दोस्तों आपकी टोटल छुट्टियां कितनी हो गई, 12 और 18 हो गई 30 और 9 39 और 2 41, टोटल मतलब साल में 41 छुट्टियां ये हो गई और 15 नेशनल हॉलीडे, मतलब लगभग वही 60 छुट्टियां आपको एक साल में दी जाएंगी। उसके बाद दोस्तों मैं बात करें अन्य बेनिफिट, जब आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपको कौन कौन से बेनिफिट मिलेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपका पीएफ कटेगा, मतलब जो आपकी बेसिक सैलरी है उसका दस या आठ परसेंट आपका पीएफ कटेगा। उसके बाद आपको दस हजार का मतलब ईयरली मेडिकल इंश्योरेंस भी मिलेगा दोस्तों। ये दस हजार रुपए आपको कंपनी देगी, आपको अपनी जेब से नहीं देना है। तो मतलब ये बहुत अच्छी सुविधा है, आपको दस हजार का मेडिकल इंश्योरेंस मिल रहा है, तो ये बहुत बेस्ट बात है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं सबसे फाइनली कि ये जो वैकेंसी मैंने बताई है कौन से एयरपोर्ट के लिए निकाली गई है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये वैकेंसी चेन्नई एयरपोर्ट के लिए निकाली गई है, जिसमें ऑल ओवर इंडिया से सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं, आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल पर विजिट कीजिए, वहां पर मैंने इस वैकेंसी का फुल नोटिफिकेशन डाल दिया है। आप लोग उस नोटिफिकेशन को देखिए और इसमें क्या-क्या चीजें मांगी गई हैं, सारी चीजें आप लोग सोच लें, समझ लें, उसके बाद इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करें। दोस्तों वैसे तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आज के ज़माने में नौकरियां तो किसी को मिल नहीं रही है, बट यह दसवीं पास कैंडिडेट के लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, इसलिए आप लोग उसको हाथ से जाने ना दें। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप अप्लाई जरूर करें। आप लोग ये मत सोचें लोडर की जॉब है तो आपको कोई बोरेड होने हैं। दोस्तों एयरपोर्ट में नॉर्मल से ट्रॉली वगैरह होते हैं, उनको धक्का लगाना लगा के इधर उधर करना होता है, बस यही जॉब है। ठीक है, बैगेज उठा देना, ट्रॉली को साइड कर देना, बस यही काम है। यहाँ पे इतना कोई फिजिकल वर्क नहीं होता है, तो इसलिए आप लोग कंफ्यूज ना हो, तो आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई जरूर करें। और दोस्तों इसके साथ ही आप लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों, अभी रात के दो बजने वाले हैं, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं, तो इसलिए आप लोग मेरा सपोर्ट करो जिससे मुझे ताकत मिले और मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए काम करता रहूं और समय समय पर अच्छी अच्छी नौकरियों के बारे में आप लोगों को सूचित करता रहूं, जिससे आपको जल्दी से जल्दी रोजगार मिले और आप लोग अपने लक्ष्य की ओर जल्दी से सफल हो जाए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।